व्हाट्सएप में आपने ओपन किया वो सत्यनारायण।
हाँ जी। जी, जी।
हाँ, तो देख, जो आप देख रहे हैं सत्यनारायण व्रत कथा, मैं यही बता रहा हूँ कि जब भी आप किसी को सुनाते हो, जो श्रोता है, जो आपको सुनने बैठा है या भगवान की कथा सुनने बैठा है, तो वक्ता का उद्देश्य ये होना चाहिए कि उसको उसके लेवल में जाके समझाए वो कथा, मतलब वो कथा उसके हृदय में आके बैठ जाए, समझे भैया?
जी। जी भैया।
तो कथा उसको ऐसे समझाइए कि उसको समझ में आ जाए। जैसे और कोई भी कथा प्रारंभ करें तो कथा को प्रारंभ करने के पहले थोड़ा मंगलाचरण करते हैं।
हाँ। जी।
तो मंगलाचरण करिए। आपको जैसे आ, कोई बढ़िया नारायण का श्लोक है, है उसको बोल करके मंगलाचरण करिए। पहले गणपति जी का स्मरण करेंगे, है ना, गणेश जी का कोई मंत्र बोलेंगे जो आपको प्रिय लगे।
जी। जी।
फिर माँ शारदा को, सरस्वती को नमस्कार करेंगे।
जी।
और ना आता हो तो अगर मान लो जिसे नहीं आता हो तो श्री गणेशाय नमः, श्री सरस्वत्यै नमः। फिर उसके बाद थोड़ा एक नारायण का मंगलाचरण, सत्य व्रतम सत्य परम त्रिसत्यम सत्यश्च योनिम निहितं च सत्ये सत्यस्य सत्यामृत सत्यनेत्रम सत्यात्मकं त्वां शरणं प्रपन्नाः। नमोऽस्त्वनन्ताय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाक्षिशिरोरुबाहवे सहस्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्रकोटियुगधारिणे नमः। इस प्रकार से मंगलाचरण कर लीजिए।
जी भैया।
फिर ऊपर आप जब देख रहे हैं, ऊपर आपको दिखाई पड़ रहा है श्री गणेशाय नमः।
हाँ।
तो किसी भी कार्य को प्रारंभ करने से पहले गणपति जी को नमस्कार करते। कथा प्रारंभ की कथा को भी श्री गणेश करना है तो पहले आपको गणेश जी का स्मरण करना ही है। तो गणेश जी को आप नमस्कार करेंगे, प्रार्थना करेंगे, निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा, सभी कार्यों में और सर्वदा हे गणपति बप्पा, आप हमको हमारे इस कार्य को बिना किसी विघ्न बाधा के पूर्ण करो, निर्विघ्नता पूर्वक पूर्ण करो। इस प्रकार से गणेश जी को नमस्कार करते हैं। तो गणपति जी की वंदना बहुत जरूरी है, इसलिए आप कोई पूजन करें तो पहले गणेश जी, इसलिए श्री गणेशाय नमः। उसके बाद अथ श्री सत्यनारायण व्रत कथा, इस नाम में ही पूरा रहस्य छुपा है, आप देख रहे हैं ना। अथ श्री सत्यनारायण, अब मन में आता है कि यहाँ पे सत्यनारायण व्रत कथा है तो नारायण की अकेले पूजा क्यों की है ना, लक्ष्मी जी कहाँ पे है यहाँ पे, रमा का भी तो स्मरण होना चाहिए, है ना।
जी। हाँ, हाँ।
तो जो श्री है ना, वो श्री ही रमा है।
जी। हाँ, हाँ।
तो श्री सत्यनारायण व्रत कथा, इसका मतलब हो गया रमा के साथ में श्री सत्यनारायण की कथा हम श्रवण कर रहे हैं।
तो और उसके लिए एक स्टेप है, आप भगवान को प्राप्त करने के लिए क्या करिए, तो पहले आ, या तो सत्य जीवन में तीन चार काम कर सकते हैं। क्या करिए, पहले तो आप सत्य करिए, मतलब सत्य का आचरण जीवन में धारण करिए। अब सत्य है क्या, तो जो त्रिकाला बाधित है, है ना। त्रिकाला बाधित मतलब जो आज, जो कल भी था आज भी है और कल भी रहेगा, वही सत्य है।
जी।
तो सत्य क्या है आप विचार करके देखो, क्या ये संसार सत्य है?
हुँ, हुँ।
नहीं, संसार नहीं है।
नहीं है।
कल जो था वो कल होगा नहीं होगा कोई भरोसा नहीं। हाँ, क्या ये शरीर सत्य है?
जी। नहीं है।
शरीर भी अन, अनित्य है, ये भी नित्य नहीं है। तो सत्य आखिर है क्या? जब हम इस पे विचार करते हैं तो सत्य केवल और केवल परमात्मा, अर्थात सत्य तो केवल नारायण ही है। इसलिए श्रीमद् भागवत आपने कभी श्रवण किया होगा तो श्रीमद् भागवत में चतुश्लोकी भागवत है, आपने सुना है?
नहीं भैया।
चतुश्लोकी भागवत चार श्लोक में। अच्छा, मैं आपको कथा बता देता हूँ कि जो श्रीमद् भागवत के कितने श्लोक हैं आपको पता है?
हाँ, नहीं भैया।
अठारह हजार श्लोक हैं। कितने?
हाँ, 18,000।
एटीन थाउजेंड।
जी, जी।
पर जो मूल भागवत है वो चार ही श्लोक में है, ओनली फोर श्लोक।
जी, जी। हाँ।
तो उसका पहला श्लोक है अहमेवासमेवाग्रे नान्यद्यत् सदसत्परम पश्चादहम यदेतच्च यो वशिष्येत सोऽस्म्यहम्। इसका भाव केवल इतना है कि भगवान कहते हैं कि अहमेवासमेवाग्रे नान्यत यत् सद असत परम। सद या असत कुछ नहीं था, मैं ही था केवल। जब कुछ नहीं था तो जो थे वो परमात्मा, वो नारायण।
हाँ।
और इस संसार में आपको जो दिख रहा है वो कौन है? वो भी नारायण है। इसलिए इसलिए आप पढ़ते हो ना, विश्वम विष्णुर्वषट्कारो भूत भव्य,
नारायण। भूत भव्य भवत प्रभु।
श्रवण करते हो ना भैया?
जी जी जी।
हाँ, तो विष्णु विष्णुर्वषट्कारो भूत भव्य भवत प्रभु, अर्थात क्या है, विश्व के रूप में भी आपको हमको जो दिखाई दे रहा है वो केवल और केवल भगवान नारायण ही हैं। इसलिए हमारे यहाँ रामचरितमानस में गोस्वामी जी कहते हैं, सीय राममय सब जग जानी और कर ही प्रणाम जोर जुग पानी। मतलब यही है कि सबको मैं अपने नारायण स्वरूप मान करके सबको प्रणाम करता हूँ, किसी का वैर या विरोध नहीं करना है संसार में।
जी, जी।
तो जो सत्य है वो नारायण ही है, इसलिए इनका नाम ही है। जिस भगवान की हम कथा सुनने जा रहे हैं उनका इंट्रोडक्शन क्या है कि श्री सत्यनारायण, यानी रमा के साथ, माता लक्ष्मी के साथ सत्यनारायण की हम पूजा अर्चना या उनकी कथा सुनने जा रहे हैं। तो पहले उनके नाम का महत्व जानने का प्रयास करें, श्री सत्य और फिर नारायण, है ना। नारायण, नारायण भगवान का नाम क्यों है? जो नार में अयन करे, नार मतलब जल में जो अयन करे, भगवान है ना, क्षीर सागर में निवास करते हैं, इसलिए भगवान का नाम नारायण है।
हाँ। हुँ। जी, जी।
हम्म?
जी, जी।
तो भगवान क्या, अथ श्री सत्यरमा के साथ सत्यनारायण। तो जीवन में ईश्वर को प्राप्त करने का साधन क्या है? तो पहले कहते हैं जीवन में सत्य का आचरण हो। हम भी त्रिकाला बाधित सत्य मतलब सत्य का आचरण करें, सत्य बोलें, हाँ, सत्य में ही जीवन को व्यतीत करें। हम माने कि हम सत्य रूप स्वरूपी परमात्मा के साथ में नित्य रहते हैं, भगवान हमारे हृदय में बैठे हैं, इस सत्य को जाने। तो ये तो ये लेकिन इस कलिकाल में ये कठिन है। कठिन है कि नहीं सत्य?
जी, जी।
सत्य का आचरण करना कठिन है। तो कहते भैया तो क्या करो, तो नारायण का भजन कर लो, हरि का भजन कर लो, है? नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम, है ना। श्रीमद् भागवत में ये लिखा हुआ है कि भगवान के नाम का जो संकीर्तन है वो सभी पापों को नष्ट कर देता है, है ना।
जी, जी।
तो नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम, तो भगवान के नाम का संकीर्तन करो। तो अगर जो श्रोता कथा सुन रहे हैं उनसे भगवान के नाम का संकीर्तन करवाइए, है ना। नारायण नारायण भज मन नारायण, है ना। इस प्रकार से, या आपको जो संकीर्तन अच्छा लगे, श्रीमन नारायण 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 भज मन नारायण नारायण, कुछ दो मिनट भगवान के नाम का संकीर्तन, है।
हुँ, हुँ। हुँ।
श्री सत्यनारायण। तो नाम, नाम का इतना प्रभाव है, कहते इस कलयुग में केवल भगवान के नाम का इतना महत्व है ना कि नाम को कैसे भी जाओ उल्टा। अब वाल्मीकि, वाल्मीकि रामायण आपने सुना है ना?
सुना है भैया।
वाल्मीकि जी ने क्या किया, राम राम नहीं बोला, मरा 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 किया, उल्टा नाम जपा।
जी।
मालूम है आपको?
हाँ जी, मालूम है भैया।
लेकिन मरा मरा बोलने के बाद भी कहते हैं उनको भगवान प्राप्त हो गए,
जी।
है ना। उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। उल्टा नाम जपने पर भी भगवान उनको प्राप्त हो गए और वो वाल्मीकि जी महापुरुष बन गए, ऋषि बन गए, ब्रह्म समान बन गए। तो ये नाम की इतनी महिमा है इस कलिकाल में, है ना।
हुँ, हुँ।
नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम।
हुँ, हुँ।
तो इसलिए सत्य नारायण, अब देखिए नारायण नाम का संकीर्तन भी कहते हैं जीवन में ईश्वर से मिलन करा देगा, भगवान की प्राप्ति करा देगा। सत्य नारायण। अब कहते हैं ये ना हो तो फिर आपके बारे में क्या करना चाहिए, तो भाई व्रत करिए, है ना। फिर भगवान के नाम का व्रत भी अगर आप करते हो या आप किसी प्रकार से व्रत करोगे तो भी आपका कल्याण होगा।
हुँ।
सत्यनारायण व्रत कथा। तो कहते हैं व्रत करना सरल है क्या आज के युग में? सब नहीं कर पाते व्रत। व्रत के नाम पे हम लोग क्या करते हैं? शरीर को सुखाते हैं मात्र, खाना नहीं खाएंगे या आ, कुछ लोग इसी को व्रत मानते हैं कि भोजन नहीं करना व्रत है। उपवास करते हैं ना, उपवास है ना।
उपवास रखते हैं।
उपवास का मतलब क्या होता है मालूम है? उपवास का अर्थ क्या है?
भगवान को पास में जाना।
भगवान के पास में जाना, उनके निकट जितना, उनके निकट में जाने के लिए तामसिक भोजन को छोड़कर हम सात्विक भोजन करते हैं ताकि हम भगवान के पास में जाएं, इसको उपवास बोलते हैं।
निकट में
यही व्रत है। लेकिन कोई जब कोई व्रत भी नहीं कर पाए तो एक सरल साधन है कि वो भगवान की कथा सुने। तो सबसे सरल साधन क्या है? भगवान की कथा सुनना। इसलिए कहते हैं भक्ति नौ प्रकार की है। नवधा भक्ति आपने सुना होगा।
जी।
नवधा भक्ति में क्या है? पहली भक्ति है श्रवणम। तो भगवान की कथा सुनने से भी आपको भगवत प्राप्ति हो जाएगी, भगवान की कृपा प्राप्त हो जाएगी।
जी।
तो इसलिए हम जो हम जो कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं? तो भगवान की कथा इसीलिए सुन रहे हैं कि आपको हमको भगवान की प्राप्ति हो जाए।
हुँ।
ये आप बार बार अनम्यूट करें अमित जी, आप अनम्यूट मत करिए अपने आप को, आपकी खड़खड़ की आवाज़ आ रही है, आपको निकाल दिया जाएगा समूह। कृपया अनम्यूट ना करिए, आप केवल श्रवण करें अगर आपको आनंद आए तो। तो हम कहाँ थे भैया? कथा।
अभी श्रवण नवविध भक्ति मार्ग के पास थे।
हाँ, नवधा भक्ति में पहली भक्ति श्रवण है। इसलिए आज हम लोग इतने सौभाग्यशाली हैं कि हम आप भगवान की कथा सुनने के लिए बैठे हैं, भगवान की कथा सुनाने के लिए बैठे हैं। भगवान की कथा सुनना सुनाना ये भी भगवान की कृपा से ही संभव हो पाता है। एक भागवत जी में एक श्लोक है, भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन। जो भाग्य का उदय होता है ना, वो भी कैसा, बहुजन्म समर्जितेन, अनेक जन्मों का जब पुण्य उदय होता है तब जाकर के आपको हमको भगवान की कथा सुनने का सुनाने का सौभाग्य मिलता है।
जी।
तो ऐसी इतनी महिमा है, इसलिए आज हम भगवान की कथा श्रवण करें। अथ श्री सत्यनारायण व्रत कथा। तो पहले अध्याय में क्या है? तो भगवान के व्रत की महिमा है और उनके व्रत की विधि बताई है। किसी भी जब जब किसी का महात्म्य, किसी की महिमा आपको हमको पता चलती है, तब जाकर हम उसके प्रति इंटरेस्टेड होते हैं, तब उसके लिए काम करते हैं। जैसे आपको हमको धन की महिमा पता लगी कि धन होने से हम सब कुछ कर सकते हैं, है ना। तो हम लोग दिन रात धन के लिए पागलों की तौड़ा दौड़ रहे हैं कि कैसे भी हमको, हम अधिक से अधिक धन अर्जन कर लें।
जी।
जो उसी प्रकार जब हमको भगवान की महिमा का ज्ञान होगा कि सत्यनारायण है कौन और उनसे क्या होगा, तो हम भगवान के पीछे दौड़ेंगे, अर्थात भगवान का अनुसरण करेंगे, और भगवान का अनुसरण करेंगे तो क्या होगा, सब कुछ मिल जाएगा। इसलिए उनका महात्म्य, उसकी महिमा बताई है भगवान की कथा। और ये कथा किसने सुनाई है? तो व्यास उवाच, है ना, व्यास जी ये कथा ऋषियों को सुना रहे। कितने? तो कहते हैं शौनक आदि अट्ठासी हजार ऋषि मुनि हैं, एटी एट थाउजेंड। हाँ, वो जो, जो ऋषि हैं शौनक आदि, उनकी संख्या एटी एट थाउजेंड है, अट्ठासी हजार। तो व्यास जी महाराज बता रहे हैं इस कथा के बारे में कि सुनिए, एकदा नैमिषारण्य ऋषियः शौनकादयः। एक बार नैमिषारण्य तीर्थ में शौनक आदि ऋषि मुनि एकत्रित हुए, है ना। फिर किया क्या उन्होंने? तो पप्रच्छुर मुनिय सर्वे सूतम पौराणिकम खलु। सूत पौराणिक के पास जाकर के श्री सूत जी महाराज से क्या पूछा? तो उनसे पूछा, क्या पूछा? तो ऋषि ऊचुः, ऋषि जाकर के कहते हैं, क्या कहते हैं? आपने पठन किया, व्रते न तपसा क्यों वा प्राप्यते वांछित फल। इसका मतलब क्या है? व्रत अथवा तप, है ना।
जी।
आप हमको ऐसा कोई उपाय बता दो, कोई व्रत हो या तप हो, जिसके द्वारा हमको मनोवांछित फल मिल जाए, हमारे सब मनोकामना पूरी हो जाए, ऐसा कोई व्रत या तप हमको आप बताइए, हम उसको श्रोतुम इच्छामः, हम लोग उसको सुनना चाहते हैं। इसलिए हे महामुनि, आप वो व्रत कहिए। कौन सा व्रत कहिए? जो वांछित फल को देगा, जो आपकी सब इच्छा को पूर्ण कर दे। तो अर्थात जो भगवान की कथा है वो समस्त मनोकामना को पूरी करने वाली कथा है, सभी प्रकार से मनोकामना। मतलब आगे इसमें बताया है, क्या बताया है कि सब कुछ देगा, भगवान की कथा से बहुत लाभ मिलेगा। तब यहाँ पर सूर्य महाराज कहते हैं कि भैया अच्छा आप सुनना चाहते हो तो ध्यान से सुनिए। क्या सुनाते हैं सूर्य महाराज कि नारदे नैव, पाठ पठन करिए चार श्लोक का।
नारदेनैव सम्पृष्टो भगवान् कमलापतिः। सुरर्षये यथैवाह तच्छृणुध्वं समाहिताः। एकदा नारदो योगी परानुग्रहकाङ्क्षया पर्यटन् विविधान् लोकान् मर्त्यलोकमुपागतः। ततो दृष्ट्वा जनान् सर्वान् नानाक्लेशसमन्वितान्। नानायोनिसमुत्पन्नान् क्लिश्यमानान् स्वकर्मभिः। केनोपायेन चेतेषां दुःखनाशे भवेद्ध्रुवम्।
दुख नाशो
दुःखनाशो भवेद्ध्रुवम् इति सञ्चिन्त्य मनसा विष्णुलोकं गत गतत्सदा
गतस्तदा,
गतस्तदा।
इसका मतलब समझ में आया आपको?
जी जी।
क्या समझा बताइए?
नारद ने भगवान प्रपंच में घूम के जिसको कष्ट हुआ, क्लेश हुआ, उसके बारे में भगवान के पास गए पर्यट करते करते।
हम्म।
ये देखकर भगवान के पास जाकर उसका कष्ट बता रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म
एक क्लेश के बारे में, दुख के बारे में बता रहे थे नारद जी महाविष्णु से।
बराबर। तो आपने ये सुन लिया हाँ? अब देखिए इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? पूरे सूरज यथैवा, इसका देखिए अब सूर्य महाराज बता रहे हैं कि नारद जी, नारदे नैव संपृष्टो भगवान कमलापति। नारद जी ने भी यही प्रश्न पूछा था जो आज आप हम लोग से पूछ रहे हो, है ना? और मैं आपको मतलब सूर्य बोल रहे हैं कि मैं, मैंने कुछ बता रहा हूँ जो भगवान ने बताया था, ये भगवान की वाणी है, जो भगवान ने नारद जी को बताया था वही मैं आपको बता रहा हूँ। सूरज यथैवाह तत्शृणुध्वम समाहिता, समाहित होकर के सुनना। कैसे सुनना? समाहित, मन को एकाग्र करके ध्यान से सुनना, क्योंकि ये मैंने कह रहा हूँ, ये तो भगवान नारायण ने नारद जी को कहा है।
समाहित
अर्थात ये कथा किसने कही है? तो सबसे पहले भगवान ने कही है नारद जी को। तो ऋषियों ने पूछा अच्छा तो फिर पूरी बात हमको बताइए, कैसे नारद जी ने को, नारद जी कैसे भगवान के पास पहुंच गए, पूरी बात बताइए। तो सूर्य महाराज उनको पूरी बात बताते हैं कि सुनिए, ध्यान से सुनना, सावधान होकर सुनना, हाँ, समाहित होकर सुनना। क्या सुनना? तो एकदा नारदो योगी परानुग्रह कांक्षया। हाँ, नारद जी कौन है? योगी है। योगी कौन? योगी कौन होता है भैया?
ऋषि होता है, महामुनि, संत।
हाँ, महामुनि, संत। योगी मतलब कहते हैं, योग मतलब क्या होता है? एडिशन, है ना, योग।
जी।
तो जो भगवान से जुड़ा हुआ है वही योगी है।
जी।
नारद जी सदैव भगवान के नाम का कीर्तन करते रहते हैं। आप जानते हो ना, हाथ में वीणा है उनके, और वीणा लेके भगवान के नाम का कीर्तन, मतलब भगवान नारद जी योगी हैं। और योगी करते क्या है? परानुग्रह कांक्षया, परानुग्रह करते हैं। परानुग्रह मतलब परहित,
जी। लोकं का हित।
लोकं के हित, हाँ, जगत का हित करते हैं। तो जगत का हित करने का भाव लेके नारद जी अनेक लोकों में भ्रमण करते हैं और कहाँ आते हैं? मर्त्य लोकम उपागतः, मर्त्य लोक में आ जाते हैं। और जब मृत्यु लोक में श्री नारद जी आए तो क्या देखा? ततो दृष्टवा जनान सर्वान नाना क्लेश समन्वितान। अनेक लोगों को देखा। कैसे देखा? अनेक प्रकार के क्लेश, कष्ट, दुख भोगते हुए देखा। सब दुखी थे। नाना क्लेश, क्लेश एक नहीं है, अनेक क्लेश।